cricket जगत की पांच सबसे बड़ी खबरों के इस खास एपिसोड में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे दिन भर की पांच सबसे बड़ी खबरों की, तो चलिए शुरू करते हैं। BGT के बाद Virat Kohli और Rohit Sharma, Ravindra Jadeja और R Ashwin में से किसी दो खिलाड़ियों को BCCI कर सकता है ड्रॉप। PTI के एक रिपोर्ट के मुताबिक BCCI BGT के बाद दो खिलाड़ियों को करेगी ड्रॉप। हालांकि इसके ऊपर फैसला BGT के बाद लिया जाएगा। IPL 2025 के AUCTION का वेन्यू हुआ फाइनल। रिपोर्ट्स की माने तो इस साल के आईपीएल का AUCTION 24 और 25 नवंबर को Riyadh में आयोजित होगा। विकेटकीपर बल्लेबाज ऋद्धिमान साहा ने cricket से रिटायरमेंट का ऐलान किया। रणजी ट्रॉफी 2025 के बाद cricket के सभी प्रारूप से रिटायर हो जाएंगे साहा। Rishabh Pant बनेंगे Rohit Sharma के बाद भारतीय टीम के नए कप्तान। पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद कैफ ने बयान देते हुए कहा, मौजूदा टीम में से केवल Rishabh Pant ही Test कप्तान बनने की दौड़ में है। वो इसके हकदार हैं। जब भी उन्होंने खेला है उन्होंने भारतीय टीम को आगे रखा है। वो जिस भी नंबर पर खेलने के लिए आते हैं वो मैच जीतने वाली पारी खेलने के लिए तैयार रहते हैं। उन्होंने सभी परिस्थितियों में रन बनाए हैं, चाहे वो इंग्लैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो या साउथ अफ्रीका, चाहे सीमिंग हो या टर्निंग ट्रैक, वो एक महत्वपूर्ण बल्लेबाज है। ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच पहला ओडीआई ऑस्ट्रेलिया ने दो विकेट से जीता। इस मैच में शानदार गेंदबाजी के लिए मिचेल स्टार्क को मिला मैन ऑफ the match का अवार्ड। स्टार्क ने इस मैच में 10 ओवर में तीन मेडन डाले और 33 रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। यदि आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज Cricket Winner को फॉलो करें और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर करना ना भूलें।